हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। हो चुकी है प्यारी सी सुबह की शुरुआत। तो आज दिन है बुधवार, तारीख है तेईस अक्टूबर। तो ये हमारा आज का ही ब्लॉग है। तो अभी सवा पाँच का टाइम हो रहा है, तो हम उठ गए हैं और अपने घर की करने लगे हैं साफ़ सफाई। तो चलिए दोस्तों, जल्दी जल्दी से सफाई कर देते हैं। उसके बाद में जो है पानी भर लेंगे। और सबसे पहले सुबह का काम हम महिलाओं के लिए घर की सफाई करना ही होता है। और अब सुबह सुबह काफ़ी ठंडी पड़ने लगी है, तो सुबह जो है थोड़ी सी ठंड सी लगने लगती है। और फिर भी जो है हमने इसीलिए साड़ी ओढ़ रखी है अच्छे से, तो ठंड सी लग रही थी हल्की हल्की सी, ज़्यादा नहीं पर हल्की हल्की सी ठंड बहुत लग रही थी सुबह के टाइम। जब भी बाहर निकलो ना तो काफ़ी ठंड लगने लगती है सुबह सुबह। और फिर उस सात बजे के टाइम मौसम एकदम से ठीक हो जाता है। और गर्मी थोड़ी बहुत दोपहर में ही होती है, बाकी तो नॉर्मल मौसम हो गया है। बहुत अच्छा सा मौसम इस समय हो रहा है, ना ही गर्मी ना ही सर्दी। तो दोस्तों यहाँ पे हम झाड़ू लगा रहे थे, धूल की वजह से थोड़ा सा धुंधला धुंधला सा लग रहा है, क्योंकि धूल बहुत ज़्यादा उड़ती है हमारे यहाँ। और अभी करवा चौथ पर लिपाई की थी, फिर भी जो है इतनी धूल उड़ने लगी है। और आलू अभी भी हमारे आंगन में लगे हुए हैं, क्योंकि अभी खेत तैयार नहीं है। जब खेत तैयार हो जाएगा वैसे भी वैसे ही आलू की कटिंग होने लगेगी, आलू काटे जाएंगे तब जाके खेत में गड़ेंगे जाकर। तो अभी तो फ़िलहाल में आंगन में ही लगे हैं। तो यहाँ पे हमारी झाड़ू लग गई है। उसके बाद में चूल्हे की कर देंगे पुताई। तो पहले चूल्हे की राख भर लेते हैं, उसके बाद में पुताई कर देंगे, क्योंकि चूल्हे पर खाना हमारा सुबह सुबह ही बनता है, शाम को चूल्हे पर नहीं बनाते हैं। शाम को थोड़ा बहुत कुछ बनाते हैं तो अपना गैस पे कर लेते हैं, वैसे सुबह के टाइम चूल्हे पर ही बनाते हैं। तो दोस्तों अभी हमने जो है शाम को नहीं चूल्हा लगाया था, हमने सोचा चलो सुबह ही पुताई कर देंगे। तो यहाँ पे राख भर लेते हैं, उसके बाद में जो है पुताई कर देंगे, फिर पानी भरेंगे। अब जो है दिन भी काफ़ी छोटा होने लगा है, तो इसीलिए अभी टाइम काफ़ी हो चुका है, छः बजने वाले हैं, फिर भी थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा लग रहा है। और अब तो ऐसा ही मौसम होगा, सुबह छः बज जाएंगे पर जो है ऐसा ही अंधेरा अंधेरा सा लग रहा है। वैसे तो छः बजे काफ़ी उजाला हो जाता है, पर अब सर्दी की आने वाली है, तो इसीलिए मौसम जो है दिन जो है काफ़ी छोटा <laughs> होने लगा है तो इसीलिए छः बजे, साढ़े छः बजे के टाइम अच्छे से उजाला होता है। तो यहाँ पे राख हमने अच्छे से भर ली है। उसके बाद में लगा देंगे, इस कर देंगे इसकी पुताई। और हमारे सभी दोस्तों ने बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट किए हैं। सभी दोस्तों का दिल से धन्यवाद। और हमारी एक बहन ने कमेंट किया है, उनके आईडी नेम है संजय जी के नाम से। तो उन्होंने कमेंट किया है कि आपका छोटा वाला जो बच्चा है बहुत ही प्यारा है, बहुत ही क्यूट है। तो क्यूट तो है ही, पर शैतानी बहुत ज़्यादा है। तो आर्थर हमारे इतने ज़्यादा शैतान हो गए हैं कि कुछ पूछो मत, अपने भाई की पिटाई भी कर लेते हैं और हमारी भी करते हैं। तो जब भी इनको कुछ चीज़ नहीं मिलती है तो ये ऐसे ही गुस्सा दिखाते हैं, मतलब चीज़ सामान जो भी होता है वो फेंक देते हैं। और अगर कुछ खा पी रहे हो तो वो भी छीन कर फेंक देते हैं, इतने ज़्यादा ज़िद्दी हैं। तो जितने छोटे हैं क्यूट हैं, उतने शैतान भी हैं बहुत ज़्यादा हमारे आर्थर। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहन। और यहाँ पे हमारे चूल्हे की हो रही है पुताई। तो पहले हम इसको आसपास की पुताई कर देंगे, चूल्हे के अंदर बाद में करेंगे, क्योंकि चूल्हा जो है काला है तो इसी वजह से पहले हम चारों तरफ की पुताई कर देते हैं, उसके बाद में अंदर की करते हैं ताकि जो है ये काला ना हो। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जल्दी जल्दी से कर देते हैं पूरे चूल्हे की पुताई और उसके बाद में चूल्हे के अंदर की कर देंगे।
और हमारे सभी दोस्त बहुत ही मतलब प्यार देते हैं हमारे वीडियो पर, अपना कीमती वक्त निकाल कर वीडियो देखते हैं, तो उनका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और हमारे दोस्तों को जो है लिपाई वीडियो है, मिट्टी का काम है, बहुत ज़्यादा पसंद आता है और चूल्हे का खाना पीना। तो जो है हम कोशिश करते हैं कि आप सभी को मिट्टी के काम दिखाएं, पर जितना है उतना ही दिखाते हैं, उससे एक्स्ट्रा नहीं हो पाता है। और लिपाई पुताई सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है हमारे दोस्तों को, और मिट्टी के काम भी। तो गांव में तो मतलब मिट्टी के काम ज़्यादातर होते ही हैं जिनके कच्चे घर हैं। तो हमारा इतना कच्चा तो नहीं है, बस फर्श ही कच्ची है, तो उसकी लिपाई पुताई हो जाती है। पर जो है मिट्टी लगाना कहीं पर है ही नहीं जो मिट्टी हम लगाएं। तो बस इस, ये चूल्हा हमने बना रखा है, तो इसी की पुताई वगैरह आप सभी को करके दिखाते हैं। तो हमारे सभी दोस्तों को बहुत पसंद आता है, तो हमारे सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद। और अभी हमारी पखिया की मतलब पुताई भी करनी है। अब हम सोच रहे हैं कि दिवाली पर इसकी चूने से पुताई करेंगे ताकि ये अच्छे से मतलब सफ़ेद हो जाए और दिखने में भी अच्छी लगेंगी। फिर इसको थोड़ा सा जो है इसमें डिज़ाइन वगैरह भी बना देंगे। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके <laughs> बताना कि हम कैसी डिज़ाइन बनाएँ और आप सभी को पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पे हमारे चूल्हे की पुताई हो गई थी, उसके बाद में भरने लगे हैं पानी। तो यहाँ पे पहले पीने का पानी भर लेते हैं क्योंकि लाइट का कोई भरोसा नहीं है कि कब चली जाए। तो सबसे पहले हम पीने वाली बाल्टी भरते हैं क्योंकि हमारे यहाँ जो है नल में पानी बिल्कुल भी अच्छा नहीं निकलता है और पीने लायक पानी नहीं निकलता है। तो इसीलिए जो है सुबह सबसे पहले पीने का ही पानी भरा जाता है और बाकी तो जो है अगर लाइट चली भी जाए तो काम चलता रहेगा, पर पीने का पानी जो है मुश्किल हो जाता है। नल का पानी पीना बहुत ज़्यादा बेकार आता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे पानी हमारा भर चुका है। उसके बाद में जो बाकी की खाली बाल्टी हैं बाथरूम की उनको भर देते हैं नहाने के लिए। तो हम भी पूरा भीग गए हैं, बस यहाँ पे सार्थक को भी नहला देंगे क्योंकि वो भी उठ गए हैं, फ्रेश भी हो गए हैं, तो उनको नहला देंगे साथ में ही, फिर हम नहा लेंगे। और फिर जो है बाबू को तैयार भी करना है स्कूल के लिए, फिर उनके लिए खाना पीना भी बनाना है। तो दोस्तों पूरे छः बज चुके हैं और हमारे सभी काम हो चुके हैं। उसके बाद में हमने नहा लिया था और जल भी चढ़ा दिया है तुलसी मैया पर। उसके बाद में यहाँ पे बनाने लगे हैं चाय, फिर बेटे के लिए बनाएंगे पराठे। पराठे नहीं, वो पूड़ी लेकर जाएंगे, तो बोल रहे थे कि हमें पूड़ी सब्जी ले जाना है, तो उनके लिए पूड़ी निकाल देंगे और सब्जी बना देंगे। तो पहले तो हम उनके लिए एक आलू काट के बना देंगे, फिर बाद में <laughs> अपने लिए जो है तैयारी करेंगे सब्जी की, क्योंकि थोड़ी सी काट के बना देते हैं तो जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पर जो है हमारी चाय भी बन चुकी है, क्योंकि दूध हमने शाम वाला ही रख लिया था आज, तो चाय थोड़ा जल्दी बन गई थी। वैसे सुबह भैंस लगती है, थोड़ा लेट हो जाता है, तो शाम वाला ही हमने दूध रख लिया था, क्योंकि दीदी जो है दोनों टाइम ही दूध देती हैं। तो यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत हमने शाम का रख लिया था, तो उससे चाय बन चुकी है हमारी। और ये देखिए, चलिए दोस्तों इनको सभी को दे देते हैं चाय। और हमारे आर्थर को देखिए, अपने जो है पापे लेकर बैठे हुए हैं कटोरी में और चाय का इंतज़ार कर रहे हैं। तो इनको भी हमने हाथ मुंह धुलवा दिया है, कुल्ला इन्होंने भी कर लिया है, तो और इनके पापा इन धुलवा के लाए हैं अभी। तो सभी लोग चाय पी लेते हैं और हमारे सार्थक भी स्कूल के लिए तैयार हो गए हैं।
और हम भी चाय पी लेते हैं। उसके बाद में आज हमें खोया भी बनाना है और आटा वगैरह हमने लगा के रख लिया है। सब्ज़ी रह गई है काटने के लिए तो सब्ज़ी भी काट लेंगे साथ में। जब तक हमारा खोया बनेगा।
चाय नाश्ता करने के बाद में इधर चूल्हा
चूल्हा जला लिया है हमने, उसके बाद बनने लगा है हमारा खोया। तो दीदी ने बोला है कि चार पाँच दिन का तुम बना लो, चार पाँच दिन का हम बना लेंगे, क्योंकि दिवाली के भी आठ नौ दिन हैं। तो जब तक जो है बन जाएगा खोया हमारा तो हम थोड़ा बहुत अपने मायके भी लेकर जाएँगे, तो इसीलिए अभी से बनाना शुरू कर दिया है। तो फ्रिज में स्टोर करके रख देंगे तो ख़राब नहीं होगा, तो इसीलिए जो है अभी इसे बनाना शुरू कर दिया है। तब तक जो है कुल सारा हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले खोया बनाना शुरू किया था और उसके बाद में हमने सब्ज़ी वगैरह बनाई थी, तब जाके हमारा खाना बन पाया था। थोड़ा आज लेट हो गया था खोया की वजह से, क्योंकि खोया बनने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और चूल्हे पे फ़िलहाल में जल्दी ही बन जाता है। और अगर चूल्हा अच्छे से जलता रहता है तो चूल्हा हमारा बहुत ही अच्छे से जल रहा था, फिर भी जो है थोड़ा सा टाइम लग गया था खोया बनने में। गैस पे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और गैस भी ख़राब होती है। तो यहाँ पे हमारा चूल्हा इतने अच्छे से जल रहा है कि हमारा खोया बहुत जल्दी बन गया था।
दिल लगा के बाबा श्याम का नाम ले।
और यहाँ पे ये आए हैं बाबा जी, जो कि कुछ दक्षिणा, दान दक्षिणा मांग रहे थे और यहाँ पे कुछ डायरी सी लिए हैं, तो ये बोल रहे थे हमारे बड़े बेटे से कि इसको पढ़ो।
श्याम तेरी अच्छी स्थिति बढ़े तो कभी मेरी कदर करना कि एक राजस्थान की संत श्याम बाबा की भगत मेरे को वचन दिए थे। ये खूब पर्ची तेरे गाँव की खूब पर्ची गा नहीं लेवे गा नहीं लेवे बेटा, ये सब रसीद चंदा लिखी जा रहा है। बाबा श्याम के भंडारे सबकी पर्ची कट रही है, सबका। पर विस्पत को मूड मत धोना कभी भी। आटा नहीं लिए, अरे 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 सब पर्ची कट रही है। ये किनका ग्यारह सौ भी है, किनका पाँच सौ एक भी है, ये सब बाबा श्याम के भंडारे सबकी रसीद कट रही है बेटा। ये जगह में इस कोटि में जाते खुशहाली खुशहाली रहेगा, ये संत का वचन याद रखना। भीख मांगना, भीख मांगना हरे का बस का नहीं मांगना।
और वैसा कुछ नहीं ले रहे थे, जैसे कई बाबा लोग होते हैं आटा भी लेते हैं और अन्न अनाज भी लेते हैं, तो ये ये कुछ नहीं ले रहे थे, सिर्फ इनको मतलब दक्षिणा ही चाहिए थी।
बहन तेरा भाग चमक रहा है। ये सदा नहीं आ रहे श्याम के राजस्थान के बाबा, ये खाटू श्याम के रहने वाले।
तो यहाँ पे बेटे को कई कुल सारा आशीर्वाद भी दिया था।
जा तू काया से दुखी नहीं रहेगा बहन, काया से।
तो हम यहाँ से खोया हमारा बन रहा था और हम वीडियो बना लिया था इनका थोड़ा सा, तो हमसे भी बोल रहे थे मोबाइल वाली दीदी आप भी दो आके, तो फिर जो है जो भी बना जुरा इनको दे दिया था दीदी ने।
ये मेरा वरदान याद रखना। और तेरी बेटी बेटा अच्छा नाम कमाएगा, ये संतों का सवाल। तेरी मुसीबत भगवान दूर करेगा, शीश का दानी श्याम बाबा। तेरा लड़का पढ़ा है, क्या क्या दान दिया तेरे गांव में, खूब चंदा बाबा के भंडारे।
हमने तो नहीं दिया था पर दीदी ने दे दिया था, क्योंकि
तो ये बाबा
तेरे बच्चे के नाम से, तेरे पति के नाम से सौ रुपये कोई बड़ा बड़ा
जी बोल रहे थे हमारी दीदी से कि तुम बहन बहन हो, तो दीदी ने बोला हाँ, और बोले एक ही घर में रहती हो, तो कहा हाँ।
बाबा के ये प्रभु के रास्ते में देने में कभी तेरी जिंदगी में कभी रास्ते में कमी नहीं रहेगा।
तो इसीलिए फिर जो है इन्होंने उतना ही ले लिया था जो दीदी ने दिया था।
ये मेरा वरदान है गुरु जी।
और बहुत सारा आशीर्वाद भी बेटे को दे रहे थे कि तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, ये है वो है।
ये बेटा परकमा ले।
तो फिर जो है इनको दे दिया था और चले गए थे। उसके बाद हमारा खोया भी बन चुका है दोस्तों, और यहाँ पे सार्थक के पापा भी आ गए हैं खेत से, तो हम सब्जी छौंकने ही जा रहे थे, तब तक ये भी खेत से आ गए थे, क्योंकि खेत पर अभी भी काम चल रहा है। तो आज खेत जोतने के लिए गए थे ट्रैक्टर लेकर, तो अभी ये सुबह के गए हैं और अब जाके आए हैं, तो अभी साढ़े आठ बज चुके हैं। तो बस जल्दी जल्दी से हमने सब्जी छौंक दी है। यहाँ पे आज हम बना रहे हैं टमाटर आलू की सब्जी, और आज हमने लाल वाली मिर्च नहीं डाली है और सिर्फ हरी वाली ही मिर्च डाली है, क्योंकि लाल वाली पिसी मिर्च ख़त्म हो गई थी, तो हमने हरी मिर्च ही काट के डाली हुई है। तो इसकी भी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है हमें। तो यहाँ पे हमने सब्ज़ी छौंक दी है और उसके बाद में आटा हमारा लगा हुआ रखा है। तो रोटी जो है आज हम गैस पर ही सेकेंगे, क्योंकि लेट हो गए थे। हमने सोचा चलो जब तक इस पे सब्ज़ी बनेगी तब तक हम रोटी गैस पे सेंक देंगे, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था और इनके पेशेंट का फ़ोन भी आ रहा था कि जल्दी आओ दुकान पर, क्योंकि सुबह सुबह ही पेशेंट आ जाते हैं, तो इसीलिए इनका फ़ोन जल्दी आने लगता है। तो कभी-कभी हम खाना में लेट हो जाता है, तो ये खेत पे चले गए थे और हमारा खोया बनने लगा था, तो इसीलिए काफ़ी लेट हो गया था आज। तो हमने कहा चलो जब तक इस पे सब्ज़ी पकेगी तब तक हम रोटी जो है चूल्हे पर, सॉरी मतलब गैस पर सेंक देंगे। तो गैस पे ही हमने रोटियां सेक दी थी और यहाँ पे सब्ज़ी हमारी पक रही है, तब तक इस पे हम रोटी सेंक देते हैं। और यहाँ पर हमारे आर्थर आए थे खेत से, ये भी अपने पापा के साथ गए हुए थे खेत पर। काम बहुत ज़्यादा करवाते हैं अपने पापा के साथ में, तो जो वो करते हैं और ये तो वही ये भी करते हैं। तब ट्रैक्टर के पे बैठना इनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये खेत जुतवाने के लिए अपने पापा के साथ गए हुए थे और धान बिकने के लिए गई थी कल, तब भी ये गए थे अपने ताऊ जी के साथ में धान बिचवाने के लिए। तो ये जहाँ होता है तहाँ ये चल लेते हैं अपने दादाजी के साथ में। और ये हमसे बोल रहे थे कि गोदी लो हमें, तो ये ज़बरदस्ती हमारी गोदी में लेट रहे थे। तो इनको जब तक मिल गई थी बोतल, तो फिर जो है ये बोल रहे थे खोल दो इसको। तो जब तक जो है हमने कहा चलो बोतल से ये खेलेंगे तब तक हमारी रोटियां बन जाएंगी। तो यहाँ पे बस ज़्यादा नहीं, चार पांच रोटी ही सेकेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे खाना पीना हो जाने के बाद में इधर धोने लगे हैं बर्तन, और उसके बाद में कपड़े डालेंगे जाकर। कपड़े भी हमारे धुले हुए रखे हैं, क्योंकि सुबह नहीं डाल पाए थे। सुबह इतनी जल्दी भाग दौड़ रहती है काम की कि कपड़े डालने का टाइम ही नहीं मिलता है। तो फिर जो है कपड़े हमारे ऐसे ही धुले रहते हैं, सारा काम निपटा के तब हम कपड़े डाल पाते हैं सबसे लास्ट में। तो अभी हम कपड़े छत पे डालने के लिए जाएंगे और आर्थर ने भी नहाया था, तो फिर आर्थर के कपड़े हो गए थे और उनके पापा का बनियान भी था।
धुलने के लिए जो पहने हुए थे। बाकी कपड़े हमने सुबह ही धुल लिए थे, बस एक दो कपड़े हैं तो उनको भी बर्तन धुल के तब धो लेंगे और आर्थर को भी नहला देंगे, तैयार कर देंगे, तब जाके हमारे कपड़े हम डाल पाएंगे। तो यहाँ पे कढ़ाई हमारी काफ़ी काली हो गई है, पर साफ़ बहुत जल्दी से हो जाती है। ये देखिए चमक जाती है एकदम से। काली जो कढ़ाई होती है चूल्हे की बहुत जल्दी साफ़ हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे बर्तन हमारे धुल गए हैं और अब बाबू को नहला देते हैं। तो हमने बर्तन धोने के तुरंत बाद ही बाबू को नहलाया, तैयार कर दिया था हमने। तो बाबू हमारे जो है सो गए थे, उसके बाद में ही हमने कपड़े डाले थे जाकर। फिर हम चुटिया वगैरह करेंगे। तो तो दोस्तों, आप सभी को हमारा वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना, और उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आएगा। और आप सभी को हमने कल बताया था कि अब हमारा डेली का डेली वीडियो आएगा, वैसे एक दिन पहले का आता था, अब डेली का मतलब जैसे आज का वीडियो है तो आज ही आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं, क्योंकि एक्स्ट्रा हमारे पास कोई वीडियो नहीं है। तो जितना भी होता है हमारा सुबह 5 बजे से लेकर 10 बजे तक का रूटीन, तो वही आप सभी के साथ में हम शेयर करते हैं और शाम तक हमारा वीडियो आप सभी के साथ आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे हमारे बर्तन धुल गए हैं, अब बाबू को नहला दिया है हमने और उसके बाद में आ गए थे सुलाकर बाबू को छत पे। तो बाबू को सुलवा सुला दिया है तैयार करके, उसके बाद आ गए थे छत। तो कपड़े छत पे डाल देते हैं। और आज तो धूप बिल्कुल भी नहीं है, तो बिल्कुल भी इस समय धूप नहीं हो रही, आज तो बिल्कुल भी नहीं है, बस हल्की हल्की सी थी। और कपड़े सूख जाए वही बड़ी बात है। तो हवा थोड़ी बहुत चल रही थी तो सूख जाएंगे, हल्के कपड़े हैं तो कपड़े डाल देते हैं। उसके बाद में चुटिया वगैरह करेंगे। और आज का वीडियो हमारा यहीं तक रहेगा दोस्तों। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और जो भी दोस्त नए आते हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लें अगर वीडियो पसंद आए तो। कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को मेरा नमस्ते, बाय बाय।